नमस्कार समस्त विद्यार्थियों, आज हम QUADRILATERAL नाम के इस चैप्टर को, इस टॉपिक को पढ़ाने जा रहे हैं। आइए ध्यान से देखें, एक से अधिक बार समझें, फिर अपने नोट्स बुक पर खुद स्वयं से समझ करके लिखें और लिखने के उपरांत हमारे व्हाट्सएप नंबर पे आप भेजें ताकि हमें भी लगे कि आप ईमानदारी वफादारी से अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, तो हमें और रुचि होगी पढ़ाने में, आनंद आएगा पढ़ाने में। आइए स्टार्ट करते हैं QUADRILATERAL. QUADRILATERAL मीन्स होता है चतुर्भुज। क्या होता है? चतुर्भुज। एक ऐसा चतुर्भुज होता है जिसमें चार भुजाएं होती हैं। क्या होती हैं? चार भुजाएं। अब आइए देखते हैं। सबसे पहले एक छोटा सा क्वेश्चन जो अक्सर आपके आर्मी में पूछ लिया जाता है, the sum of the sum of the interior angles of a quadrilateral means चतुर्भुज के अंतःकोणों का योगफल कितना होता है, तो वो 360 अंश का होता है। यदि आपको हमने बता दिया था, कई बार फार्मूले को लिखा चुके हैं कि टू एन माइनस फोर गुणे नब्बे। अब यहाँ पर चतुर्भुज में भुजाएं यानी नंबर ऑफ साइड कितने होंगे, तो नंबर ऑफ जो साइड होगा, नंबर ऑफ साइड्स आपके फोर होंगे। कितने होंगे? फोर होंगे। मीन्स एन की वैल्यू अब आपको फोर पता चल गई है। इस फार्मूले में पुटअप कर देंगे तो फोर टू जा एट में से चार निकाल करके नब्बे से गुणा कर दीजिए तो नौ आठ में से चार घटा देंगे तो बचेगा चार और उसको नब्बे से गुणा कर देंगे तो तीन सौ साठ आ जाएगा। इस प्रकार चतुर्भुज के अंतःकोणों का योगफल कितना होगा? तीन सौ साठ होगा। आइए चतुर्भुज के बारे में कुछ जनरल नॉलेज, थोड़ा सा डीप नॉलेज है, उसे देख लीजिए। चतुर्भुज में होता क्या है, फोर साइड होती है। पहली साइड आपकी ये ए बी हो गई, दूसरी साइड बी सी हो गई, तीसरी साइड सी डी हो गई और चौथी साइड डी ए हो गई। इस प्रकार चार फोर साइड होती हैं, यानी चार भुजाएं होती हैं और फोर वर्टेक्स होते हैं। वर्टिसेज क्या होता है, जहां पर दो भुजाएं आपस में आकर के मिलती हैं उस पॉइंट को वर्टिसेज कहते हैं। तो एक वर्टिसेज ये हो गया, यहाँ पर ये भुजा और ये भुजा आकर के मिलती है। दूसरा वर्टिसेज हो गया, यहाँ पर ये भुजा और ये भुजा आकर के मिलती है। ये तीसरा वर्टिसेज हो गया और ये चौथा वर्टिसेज। तो चार शीर्ष होते हैं। कितने? चार शीर्ष होते हैं। तो जब चार शीर्ष होंगे तो फिर चार कोण भी होंगे। एक कोण ये, भाई दो शीर्षों, एक शीर्ष के मध्य, दो भुजाओं के मध्य एक कोण का निर्माण होता है, इसमें कोण कहते हैं। तो चतुर्भुज में चार भुजा होती है, चार शीर्ष होते हैं, चार कोण होते हैं और दो डायगोनल होते हैं। एक डायगोनल ये, ये डायगोनल एक और ये दूसरा डायगोनल, तो दो डायगोनल होते हैं। तो चतुर्भुज में ध्यान रखिएगा चार भुजा, चार शीर्ष, चार एंगल और दो विकर्ण होते हैं। इन्हीं के आधार पर हम चतुर्भुज को कई <clears throat> भागों में बांटते हैं। तो आइए अगला पॉइंट है टाइप ऑफ QUADRILATERAL मीन्स चतुर्भुज के प्रकार। टाइप ऑफ QUADRILATERAL, क्वाड्रिलेटरल्स यानी चतुर्भुज के प्रकार। तो चतुर्भुज एक होता है रेक्ट एंगल जिसे हम कहते हैं आयत। इस पर आर्मी पर क्वेश्चन पेरीमीटर से रिलेटेड बहुत पूछा जाता है। <clears throat> जो सेकंड पॉइंट आप पढ़ेंगे वो स्क्वायर पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? स्क्वायर पढ़ेंगे। ध्यान रखिएगा, क्या पढ़ेंगे? स्क्वायर पढ़ेंगे। तीसरा पॉइंट पैरेललोग्राम यानी समांतर चतुर्भुज, और स्क्वायर मीन्स होता है वर्ग, ध्यान रखिएगा। और रोम्बस, इस पे तो बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। रोम्बस यानी सम चतुर्भुज कहते हैं। और जो लास्ट यानी पांचवा पढ़ेंगे वो ट्राइपीजियम यानी समलंब चतुर्भुज पढ़ेंगे। तो जो चतुर्भुज के प्रकार वैसे तो कई होते हैं, परंतु साधारणतया हम पांच प्रकार के चतुर्भुज के बारे में पढ़ते हैं, QUADRILATERAL के बारे में, और उन्हीं से रिलेटेड हम सवाल लगाते हैं। आइए अब आपको रेक्टेंगल के बारे में समझाते हैं। अब आपको रेक्टेंगल के बारे में बता रहे हैं। रेक्टेंगल मीन्स एक आयत होता है। क्या बोलते हैं इसको? आयत बोलते हैं। आयत की खासियत क्या होती है, क्या है पहचान, आइए समझते हैं। पहले रेक्टेंगल किसे कहते हैं। Opposite side, opposite sides are equal, यानी आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं। क्या? आमने सामने की भुजाएं बराबर होती। अब आमने सामने यानी एक ये भुजा है ए बी और दूसरी इसी के जस्ट सामने दूसरी भुजा है सी डी, तो ये दोनों आपस में क्या होती हैं? बराबर होती हैं। और ये भुजा जो है, जो है इसके जस्ट सामने ये भुजा है, तो ये भुजा इस भुजा के बराबर होती है, यानी आमने सामने ये भुजाएं एक दूसरे के बराबर होती हैं। ठीक, यानी मैंने लिख रखा है कि जो भुजा ए बी है, भुजा ए बी है, ये भुजा सी डी के बराबर होगी, ए बी बराबर सी डी और बी सी बराबर ए डी के, बी सी बराबर ए डी के होगी। अब यहाँ पर देखिएगा दूसरा, ये डायगोनल, डायगोनल, अब ये डायगोनल विकर्ण जिसे कहते हैं ये, और एक ये, ये विकर्ण भी, डायगोनल भी आर इक्वल होता है टू ईच अदर, एक दूसरे के बराबर होता है। जो विकर्ण ए सी है वो विकर्ण बी डी के बराबर होता है, ए सी बराबर बी डी के होता है। ये बात क्लियर हो गई। दो बातें, आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है, दूसरी बातें उनके डायगोनल इक्वल होते हैं, तीसरी बात ईच एंगल्स यानी 90 डिग्री, यानी रेक्टेंगल में जो एक ये एंगल है, एक ये एंगल है, दूसरा, ये तीसरा रेक्टेंगल और ये चौथा, ये चारों कोण जो होते हैं प्रत्येक कोण 90-90 डिग्री के होते हैं। मतलब ये एक दूसरी भुजा एक दूसरे के लंब होती है। ये तीन बातें, अगर जिस भी QUADRILATERAL में ये तीन बातें फॉलो करें उसे हम रेक्ट एंगल कहते हैं। ध्यान रखिएगा, रेक्ट एंगल कहते हैं। अब रेक्ट एंगल के में जो फार्मूले यूज होते हैं तो इसको हम मान लेते हैं लंबाई यल, इसको क्या मान लेते हैं, लंबाई। लंबाई को रिप्रेजेंट करते हैं, लेंथ कहते हैं, जिसे हम इसे एल से रिप्रेजेंट करते हैं। और ब्रेथ मीन्स चौड़ाई होता है, तो ये चौड़ाई हो गई जिसे हम बी से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं, बी से डिनोट करते हैं। तो ये चौड़ाई है बी, ठीक है। तो लंबाई एल, चौड़ाई बी हो गई, ब्रेथ। तो अब यहाँ पर जो फार्मूला बहुत ज़्यादा यूज होता है, काफ़ी ज़्यादा सवाल इस पर बन जाता है, perimeter of a rectangle. Perimeter मतलब बाहर बाहर की लंबाई, ये लंबाई एल प्लस ये लंबाई बी प्लस ये लंबाई एल, तो टू एल हो गया, और ये लंबाई चौड़ाई बी, तो बी बी दो बी और दो एल मिलकर के क्या हो जाएगा, two L plus two B. उसमें से टू अगर कॉमन ले लेंगे तो ये आ जाएगा टू ब्रैकेट के अंदर एल प्लस बी हो जाएगा, एल प्लस बी हो जाएगा। तो ये क्या है, ये रेक्टेंगल का पैरामीटर का फार्मूला है, यानी आयत का परिमाप। ये बहुत ज़्यादा आपके आर्मी में पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। अगला फार्मूला है एरिया ऑफ रेक्टेंगल, यानी आयत का क्षेत्रफल। क्या, आयत का क्षेत्रफल। तो आयत का जो क्षेत्रफल का यानी एरिया का जो फार्मूला होता है वो लेंथ इनटू ब्रेथ, यानी लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। ध्यान रखिएगा, बहुत सारे क्वेश्चन इन सब दोनों फार्मूले पे बनते हैं। पहले तो उनकी पहचान, फिर उसके बाद ये दो फार्मूले। दूसरी बात, कभी-कभी ये अक्सर सवाल आ जाता है, ध्यान रखिएगा, मैंने यहाँ पे लिखना भूल गया हूँ। अगर कहते हैं ना किसी भी त्रिभुज की भुजा की लंबाई में एक्स प्रतिशत की वृद्धि कर दिया जाए या कमी कर दिया जाए, जो ऊपर एरो बनाए हैं इसका मतलब है वृद्धि, जो नीचे की तरफ है उसका मतलब है कमी, यानी इंक्रीजिंग और डिक्रीज परसेंटेज दिया गया है। लेंथ की कहानी, किसकी? लेंथ की कहानी। और ब्रेथ में कहा जाए कि वाई प्रतिशत उसकी लंबाई को बढ़ा दिया गया है, यानी इंक्रीज किया गया है या डिक्रीज किया गया है, घटा दिया गया है। तो टोटल उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी होगी, तो इसके लिए फार्मूला वही अपना यूज करेंगे, 100 प्लस माइनस एक्स गुणे 100 प्लस माइनस वाई माइनस एक के आगे चार जीरो बटे सौ। सॉल्व कर लेंगे, जितना भी आएगा। अगर पॉजिटिव में आंसर आ रहा है तो उतने प्रतिशत वृद्धि होगी, अगर निगेटिव में आंसर आ रहा है तो उतने प्रतिशत की कमी होगी। इस फार्मूले को ध्यान में रखिएगा, हमने यहाँ पर लिखना भूल गए थे, सो अब लिख करके आपको पहले भी क्लास में भी बता चुका हूँ और आज फिर इसको बता रहे हैं। अब अगला पॉइंट आता है स्क्वायर का। किसका आता है? स्क्वायर यानी वर्ग। तो इसमें होता क्या है कि इसमें जो चार के चारों जो भुजाएं होती हैं वो क्या होती हैं? बराबर होती हैं, यानी ऑल साइड्स आर इक्वल होता, ऑल साइड्स आर इक्वल, यानी सभी भुजाएं बराबर होती हैं। अर्थात ए बी बराबर बी सी और बी सी बराबर सी डी, सी डी बराबर डी ए, यानी ए बी बराबर बी सी, बी सी बराबर सी डी, सी डी बराबर डी ए के, ये बराबर होते हैं। और जो इनके डायगोनल होते हैं ये और ए सी और बी डी, ये डायगोनल भी क्या होते हैं, एक दूसरे के इक्वल होते हैं। और प्रत्येक कोण क्या होते हैं, 90 डिग्री होता है। रेक्ट एंगल और स्क्वायर में बस थोड़ा सा डिफरेंस है। पहला पॉइंट कि उसमें अपोजिट साइड्स यानी आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं और वर्ग में चारों भुजा यानी ऑल साइड्स आर इक्वल होते हैं। बाकी सेम वही चीज होती है। इसमें सब सभी लेंथ बराबर है तो हम इसको ए मान लेते हैं। अब साइड ए बी क्या है, ए है, तो बी सी कितना होगा, वो भी तो ए होगा, और डी सी कितना होगा, वो भी ए होगा, और ए डी कितना होगा, वो भी ए होगा, यानी चारों भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। इनकी पहचान ध्यान से रखें, दिमाग में बना के रखेंगे तभी इसको यूज कर पाएंगे, अन्यथा आप धीरे से भूल जाएंगे एक दिन। तो अब यहाँ पर जो इसका पैरामीटर होता है यानी परिमाप की जो बात होती है, the perimeter of the square. तो अब इसमें जो चारों लंबाइयाँ हैं आपस में बराबर हैं और ये भी ए है, ये भी ए है, ये भी ए है, ये भी ए है, तो ये लंबाई, ये लंबाई, ये लंबाई और ये लंबाई, इन चारों लंबाइयों को जब जोड़ेंगे तो फोर ए ही तो होगा। ए क्या है, साइड, यानी फोर इंटू साइड्स, मतलब चार गुणे भुजा, चार गुणे भुजा, यानी जिसे कहते हैं वर्ग का परिमाप। वर्ग का परिमाप, इस फार्मूले को ध्यान में रखिएगा, बहुत ही जरूरत पड़ेगी इसकी। एरिया ऑफ स्क्वायर यानी वर्ग का क्षेत्रफल, एरिया ऑफ स्क्वायर यानी वर्ग का क्षेत्रफल। अब इसमें लंबाई भी ए है, चौड़ाई भी ए है। भाई आयत का क्षेत्रफल का फार्मूला लंबाई गुणे चौड़ाई होता था, तो अब इसमें लंबाई भी ए है और चौड़ाई भी ए है, तो ए ए मिलकर के क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा। ए मतलब भुजा, साइड, ए स्क्वायर, क्या number of length of side of whole square. ठीक, इस फार्मूले को याद रखिएगा, ए स्क्वायर या साइड ऑफ स्क्वायर होता है। If given length of diagonal D, अब अगर इसमें बात करते हैं, अगर ये स्क्वायर है तो इसका जो ये डायगोनल है और ये डायगोनल दोनों तो इक्वल होगा। अगर ये डायगोनल डी है तो ये भी तो डी होगा, दोनों डी डी होगा। बात को समझ रहे होंगे। तो if the if given length of diagonals कितना डी दे रखा है, यदि यानी विकर्ण की लंबाई उसकी कितना दे रखा है, डी दे रखा है। तो अब कहते हैं कि एरिया ऑफ द स्क्वायर, तो वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करिए। क्या वर्ग का क्षेत्रफल दिया क्या गया ना, तो लेंथ दी, साइड दी गई है, आपको एरिया पूछा जा रहा है, ओनली गिवन डायगोनल। बहुत सवाल आर्मी में आता है, अक्सर आ जाता है आर्मी या अदर कॉम्पिटिटिव एग्जामों में कि इस टाइप के सवाल। तो क्या करेंगे, जो विकर्ण की लेंथ दी जाएगी सिंगल दी जाएगी, ये नहीं कि दो विकर्ण हैं तो दो डिफरेंट डिफरेंट होंगी, क्योंकि सेम होगी। तो सेम अगर कोई लंबाई दे दिया गया है डायगोनल और आपसे एरिया पूछ रहा है तो वो स्क्वायर की ही एरिया होगी। आप सिर्फ देखना क्वेश्चन में है कि गिवन डायगोनल, एक डायगोनल की लेंथ दी गई है कि दो डायगोनल की लेंथ अलग-अलग दी गई है। तो अगर एक ही डायगोनल है तो उसका डी का वर्ग कर दीजिए यानी विकर्ण का, और दो से भाग कर दीजिए, तो ये जो है आपकी एरिया ऑफ डाय स्क्वायर निकल आएगा। ये ध्यान रखिएगा, ये सवाल बहुत इस पर आ जाता है। ऐसे साधारण बोल देते हैं कि यदि किसी वर्ग के या स्क्वायर का diagonal 12 centimetre then find the area, तो क्या करेंगे, 12 का स्क्वायर 144 डिवाइडेड बाई 2, तो 72 स्क्वायर यूनिट एरिया ऑफ ट्रायंगल हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसको ध्यान में रख करके काम करिए। और आपके अक्सर आर्मी में कम से कम मेंसुरेशन से एक फार्मूला जरूर पूछा जाता है, तो उसको भी ध्यान में रखें, रटें, उनके बारे में देखें, एक से अधिक बार वीडियो देखें, दिमाग में अपने फार्मूले को बैठाएं, अदर कोई वर्क करते रहें पर माइंड में ये बात सोचते रहें। जहाँ सोच स्वच्छ है वहाँ तो जिंदगी मस्त है। Thank you.